नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत rti एक्ट 2005 के तहत जानेंगे कि यदि जिला पदाधिकारी कार्यालय D M कार्यालय के PIO द्वारा ससमय सूचना नहीं दी जाती है और आपने इसका द्वितीय अपील दायर किया है तो अपने द्वितीय अपील में अपने पक्ष रखते हुए अपना प्रतिवेदन किस तरह देंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। और चूँकि मैं लगातार rti के माध्यम से, भ्रष्टाचार के माध्यम से सैकड़ों कार्यालयों में आवेदन करता आ रहा हूँ और लगातार सूचना आयोग में भी सुनवाई करता आ रहा हूँ, मैं वही वीडियो बनाता हूँ जो साक्ष्य के रूप में आप लोगों को दिखा सकूँ और उस पर हुई कार्रवाई अपने प्रतिवेदन या किस विधि से rti एक्ट के तरह हम लोग जागरूक होकर भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ सकते हैं। चलिए, अब तक जो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए जानें हम लोग किस प्रकार अपना प्रतिवेदन अपना पक्ष रखते हुए आयोग के समक्ष प्रेषित करेंगे। सत्यमेव जयते सेवा में बिहार राज्य मुख्य सूचना आयुक्त, जिस भी आयुक्त में आपका वाद हो उसका अपने अपने सूचना आयोग के आयुक्त का पता लिखेंगे, वाद संख्या से संबंधित यहाँ जानकारी लिखेंगे, जिस भी समय सुनवाई हो वो भी लिख सकते हैं। अपना नाम लिख देंगे, प्रतिवादी का बनाम में नाम लिख देंगे, जिसको आप PIO लोक सूचना पदाधिकारी सूचना लोक सूचना कार्यालय से संबंधित आप लिखेंगे। यहाँ मैंने मधेपुरा जिला पदाधिकारी कार्यालय के PIO के खिलाफ द्वितीय अपील किया है। मैं प्रवीण कुमार शर्मा सविनय निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ, अपना नाम लिख के कर देंगे। पहला, मैंने दिनांक पच्चीस दस इक्कीस को प्रपत्रकों द्वारा डाक के माध्यम से वांछित सूचना की मांग किया, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी जानबूझकर वांछित सूचनाएं नहीं दी। दूसरा, मैंने दिनांक बीस बारह दो हज़ार इक्कीस को प्रथम अपील दायर किया, जिसमें पत्रांक सत्रह एक सौ उनतीस दो हज़ार एक सौ इक्कीस दो हज़ार इक्कीस जीरो चार सूचना दिनांक तीन एक दो हज़ार बाईस के माध्यम से वांछित सूचनाएं प्रदान कराने का आदेश पारित किया गया। इसके बाद भी सूचनाएं नहीं दी गई। तीसरा, मैंने दिनांक नौ दो दो हज़ार बाईस को द्वितीय अपील दायर किया, जिसमें श्रीमान के न्यायालय द्वारा दिनांक उनतीस नौ दो हज़ार बाईस के पत्रांक इतना दिनांक इतना के वाब के बावजूद अब तक वांछित सूचनाएं उपलब्ध नहीं कराया है। चौथा, ऐसी स्थिति में सूचना अधिकार अधिनियम 2005 का ससमय पालन न करने के कारण धारा दो बीस एक के तहत दोषी PIO पर आर्थिक दंड लगाया जाए। जानबूझकर वांछित सूचनाएं उपलब्ध नहीं कराने से PIO के कर्तव्य में लापरवाही उजागर होता है एवं ससमय rti एक्ट का पालन न किया जाता है। इस कारण धारा बीस दो के तहत अनुशासनिक कार्रवाई हेतु विभाग से सिफारिश भी किया जाए एवं मुझे हुए आर्थिक क्षति के लिए धारा उन्नीस आठ बी के तहत क्षतिपूर्ति भी दिलाया जाए। इस प्रकार अपना प्रतिवेदन आयोग में सुनवाई होने के पूर्व अवश्य जमा करा दें या डाक के द्वारा अवश्य प्रेषित कर दें या ईमेल के माध्यम से भी प्रेषित कर सकते हैं। इस तरह अपना अपना वाद को पॉइंट टू पॉइंट अवश्य लिखें और इसके साथ प्रपत्र को और आयोग का आदेश के प्रति या जो झूठा या जो भी लोक सूचना पदाधिकारी उपलब्ध कराया है सूचना, अगर उसमें कोई आपत्ति हो तो उसे अवश्य संलग्न कर प्रेषित करें। ध्यान रखेंगे सभी कागजात अभिप्रमाणित स्व अभिप्रमाणित होनी चाहिए। जय हिंद।